इच्छाधारी नागिन स्वर्णलता मनुष्य रूप में सुंदर वन के जंगलों में नौका विहार कर रही थी। उसी समय जंगल में राक्षस काल वरुण का आगमन हुआ। स्वर्णलता की सुंदरता से वह उस पर मोहित हो गया और उसने स्वर्णलता से विवाह का प्रस्ताव रखा, जिसे सुनकर स्वर्णलता बोली, अरे मूर्ख कुरूप राक्षस, तूने कभी आईने में अपनी शक्ल देखी है जो मुझ जैसी रूपसी से विवाह करना चाहता है? ऐसी इच्छा क्यों करता है जिसे सुनकर यह संसार तेरा मजाक उड़ाए?
<laughs> स्वर्णलता, तुझे मेरी शक्ति का कोई अंदाजा नहीं है। मुझे इनकार करने से पहले तुझे मेरी शक्ति के बारे में जान लेना चाहिए। इस संसार में कोई भी मुझे नहीं मार सकता। ना मैं दिन में मर सकता हूं और ना रात में, ना ही मेरी मृत्यु हथियार से हो सकती है। मेरी मृत्यु तो मेरे शरीर में नहीं है। मैं अमर हूं, मुझे कोई नहीं मार सकता। कोई नहीं जानता कि मेरे प्राण कहां हैं। <laughs>
अरे मूर्ख, तेरी मृत्यु मेरे विष दंतों से तो हो सकती है। अपना भला चाहता है तो यहां से चला जा।
मैं इस तिरस्कार का भयानक बदला लूंगा। तुझे मैं अपनी रानी बनाना चाहता था, पर अब तुझे मेरी ही रानी की दासी बनना होगा। ठीक है, अभी तो मैं जा रहा हूं, पर मैं इसे कभी नहीं भूलूंगा। जल्द ही तुझे इसका फल मिलेगा। हाँ।
राक्षस काल वरुण चुपचाप वहां से चला गया और कुछ दिनों में इच्छाधारी नागिन स्वर्णलता भी इस घटना के बारे में भूल गई। धीरे-धीरे काफी समय गुजर गया। एक दिन जब स्वर्णलता के जन्मदिन में नाच गाने का आयोजन चल रहा था, स्वर्णलता के नृत्य से उसके घुंघरुओं की आवाज दूर-दूर तक गूंज रही थी और वह अपनी मधुर आवाज में गा रही थी। तभी अचानक तेज आंधियां चलने लगीं और धूल भरी हवाओं के कारण सारा आयोजन बर्बाद हो गया। किसी को कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। अचानक एक तेज आवाज आई।
<laughs> मैं राक्षस काल वरुण हूँ। स्वर्णलता, तुम्हारा गाना और नाच बहुत आकर्षक है। मैं तुम्हारा अपहरण कर रहा हूँ। यदि परिलोक में, नागलोक में कोई भी तुम्हें बचाना चाहे तो उसका स्वागत है। <laughs>
देखते ही देखते राक्षस काल वरुण स्वर्णलता को लेकर गायब हो गया। पूरे नागलोक में हाहाकार मच गया। जब यह घटना स्वर्णलता के पिता महाराज अहंकारी को मिली तो वह क्रोध से पागल हो गए और बोले,
लगता है राक्षस काल वरुण की मृत्यु का बुलावा आ गया है। उसकी इतनी हिम्मत जो उसने मेरी बेटी स्वर्णलता का अपहरण किया। मैं प्रतिज्ञा करता हूँ कि जब तक मैं अपनी पुत्री को वापस नहीं ले आऊँगा, अन्न जल ग्रहण नहीं करूँगा।
महाराज की बात सुनकर पूरे नागलोक में दुख की लहर दौड़ गई। सभी सोचने लगे, यदि स्वर्णलता के आने में समय लगा तो भला महाराज का क्या होगा। दूसरी तरफ राक्षस काल वरुण अपने महल पहुँचा और सैनिकों से बोला,
याद रखना, ये इच्छाधारी नागिन स्वर्णलता है। इसको बचाने इसका बाप इच्छाधारी नाग अहंकारी यहाँ ज़रूर आएगा। इसलिए मैं कैद खाने को जादुई शक्तियों से सुरक्षित कर रहा हूँ। मेरी आज्ञा के बिना यहाँ पर कोई नहीं आ सकता। यदि किसी ने बिना आज्ञा प्रवेश करने की कोशिश की तो वो पत्थर का बन जाएगा। हम्म, अब देखता हूँ स्वर्णलता किस तरह मेरा तिरस्कार करती है।
दुष्ट राक्षस, तू नहीं जानता हम इच्छाधारी नागों पर किसी प्रकार की जादुई शक्तियाँ प्रभाव नहीं डालती। तू मेरे पिता के यहाँ आने से पहले मेरे वार से बचकर दिखा। स्वर्णलता ने तुरंत नागिन का रूप धारण कर लिया और अपने विष दांतों से राक्षस काल वरुण पर विष की वर्षा करने लगी। उसकी विष की बूंदें जहाँ पर भी पड़ती वह जगह पूरी तरह से जल जाती। किंतु शक्तिशाली राक्षस और उसके सैनिकों पर एक अकेली नागिन का कोई खास असर नहीं दिखा। आखिरकार वह थक कर शांत हो गई।
<laughs> घमंडी नागिन, मेरी कैद में भी तेरा घमंड नहीं टूटा। तुझे तेरे घमंड का सबक मिलना चाहिए। तेरा सारा विष समाप्त हो चुका है और इसके साथ ही तेरी शक्ति भी। अब समय आ गया है कि तू मेरी महारानी अंजलिका की सेविका बने। सैनिकों, इसे महारानी के कक्ष में ले चलो।
सैनिक स्वर्णलता को कैद करके महारानी अंजलिका के कक्ष में ले गए। महारानी अंजलिका एक बड़ी ही बुद्धिमान और खूबसूरत राक्षसी थी। वह जानती थी कि उसका पति राक्षस काल वरुण स्वर्णलता के साथ अन्याय कर रहा है।
स्वर्णलता, मुझे पता है मेरे पति ने तुम्हारे साथ अन्याय किया है। किसी नारी को उसकी इच्छा विरुद्ध अपनी पत्नी बनाने की इच्छा करना पाप है। तुम घबराओ नहीं, मैं तुम्हारे साथ हूँ और जल्दी ही तुम्हें मुक्त करने के लिए तुम्हारी सहायता करूँगी।
धन्यवाद महारानी, पर मुझे नहीं लगता कि मुझे आपकी सहायता की आवश्यकता पड़ेगी। मुझे पूरा विश्वास है कि मेरे पिता शीघ्र ही मुझे यहाँ से बचा लेंगे।
स्वर्णलता, तुम मेरे पति को नहीं जानती। वह एक मायावी राक्षस है। उसने वह महल जिसमें हमें रखा है, न पृथ्वी पर बनाया है, न आकाश पर। हमारा महल बादलों पर बना है, जो कि बादलों के साथ ही पूरे आकाश में घूमता रहता है। तुम कहाँ पर हो, इसका पता लगाना तुम्हारे पिता के लिए असंभव होगा, क्योंकि लगातार हवा में घूमते रहने के कारण कोई भी जादुई शक्ति यहाँ पर काम नहीं करती।
मुझे विश्वास नहीं होता बहन, ऐसे दुष्ट मायावी राक्षस की पत्नी तुम्हारे जैसी नेक कैसे हो सकती है?
स्वर्णलता, मैं काल वरुण की पत्नी ज़रूर हूँ, किंतु शायद तुम्हें पता नहीं, मेरे साथ भी बहुत अन्याय हुआ है। इस दुष्ट राक्षस ने मेरे होने वाले पति सेनापति राक्षस कालेश्वर को धोखे से मारकर मुझसे विवाह किया है। विवाह होने के कारण मैं बस पत्नी धर्म निभा रही हूँ, किंतु किसी दूसरी स्त्री के साथ अन्याय नहीं होने दूँगी।
अभी यह दोनों बात कर ही रही थी, तभी राक्षस काल वरुण वहाँ आ गया। उसके साथ स्वर्णलता के पिता इच्छाधारी नाग अहंकारी भी जंजीरों में जकड़े हुए थे। वह बोला,
अब बोलो स्वर्णलता, किसका इंतज़ार कर रही हो? तुम्हारे पिता बेड़ियों में जकड़े तुम्हारे सामने खड़े हैं। अब तुम्हें मेरा प्रेम निवेदन स्वीकार करना ही होगा। मेरी पत्नी बनना स्वीकार कर लो, वरना तुम्हारी आँखों के सामने तुम्हारे पिता का वध कर दूँगा। <laughs>
काल वरुण, मुझे तुमसे विवाह करने से ज्यादा मृत्यु स्वीकार है। मुझे इस बात का कोई दुख नहीं है। तुम चाहो तो मुझे और मेरे पिता को मार सकते हो।
अचानक काल वरुण को महसूस होने लगा जैसे कोई उसका गला दबा रहा है। उसने देखा उसकी पत्नी अंजलिका उस तोते की गर्दन मरोड़ रही थी जिसमें उसके प्राण बसते थे।
काल वरुण, तेरी मृत्यु मेरे हाथों में है। तूने मेरे प्रेमी सेनापति राक्षस कालेश्वर को धोखे से मार डाला और मुझसे विवाह कर लिया, और अब तू ऐसा ही अन्याय स्वर्णलता के साथ करना चाहता है। तू भूल गया कि तूने मुझे यह बता दिया था कि तेरे प्राण इस तोते में रखे हैं। ले, मैं आज तेरी कहानी खत्म करती हूँ और स्वर्णलता को हमेशा के लिए स्वतंत्र करती हूँ।
देखते ही देखते तोते के साथ ही काल वरुण के प्राण पखेरु उड़ गए और महारानी और स्वर्णलता दोनों ही राक्षस के चंगुल से स्वतंत्र हो गईं और हमेशा हमेशा के लिए उनकी दोस्ती अमर हो गई और उसके बाद सब लोग खुशी-खुशी रहने लगे।